वोल्टेज लिमिटर सर्कीट, वोल्टेज लिमिटर सर्कीट हम यहां पे 741 ओपम्प आई-सी इस करके देखेंगे वोल्टेज लिमिटर सर्कीट में डू जैनर ड़ायोर ेंगेटर कोदेखें, ऑर वो फिड़क पाथ में कनेक्ट्रिट हमándин वोल्टेज से इंपुट वोल्टेज तक जो बात है उसमें D1 और D2 जो जैनर डायरे वो कनेक्ट रिदे हैं और उसकी लिमिट रती है वोल्टेज नायरे वोल्टेज यहां पे जो बात में जिरो वोल्ट रहेगा वो जैसे ही इंक्रीज होता है पॉजिटिव डाइरेक्शन में यह 0V जैसे ही इंक्रीज होता है तो आउट्पूट वोल्टेज जो है यह आउट्पूट वोल्टेज जो है वो निगेटिव डाइरेक्शन में इंक्रीज होगा तो उट्पूट डाइरेक्शन में इंक्रीज होता है वो निगेटिव डाइरेक्शन में इंक्रीज होता है वो निगेटिव डाइरेक्शन में इंक्रीज होता है जैसे ही इंपूट वोल्टेज जीरो वोल्ट से पॉजिटिव डाइरेक्शन में इंक्रीज होता है और एक इस टाइम डाइड जेनल डाइड जो डीवन है वो फॉरवर्ड गायस में रहता है और जेनल डाइड में रहता है maximum negative value इसकी जो maximum negative value रहेगी आउट्पुट वो रहेगी यहाँ पर B output is equal to Vz plus Vb1 यहाँ पर इसकी जो maximum इससे ज्यादा इसकी value में रहेगी जेनर voltage plus diode 1 का voltage तो Vz जो है यहाँ पर जेनर voltage होगा और Vd1 जो रहेगा यहाँ पर voltage drop across the diode D1 Vd1 जो रहेगा वो यहाँ पर voltage drop रहेगा across this diode 1 और उसकी value voltage drop की value जो यहाँ पर है वो है 0.7 voltage जब Vd1 वी इन्पूट को V जब यह voltage drop जो है across the diode D1 जहेना diode D1 वो और प्लस Vz होगे यह इसकी maximum value होगे जब इन्पूट वोल्टेज जब 0V होगा और इंक्रीज होगा निगेटिव डाइरेक्शन में अब जब यह इन्पूट वोल्टेज जब यह इन्पूट वोल्टेज वो निगेटिव डाइरेक्शन में इन्क्रीज हो रहा है तो जो आउट्पूट वोल्टेज वो पॉजिटिव डाइरेक्शन में इन्क्रीज होगा जैसे ही इन्पूट आएगी तो डायोड D2 जो है वो फॉरवर्ड बायस में रहेगा और डायोड D1 एवलेंची कंडीशन में आएगा और डायोड जैसे ही D1 एवलेंची कंडीशन में आता है तो इसकी मैक्जिमाम पॉजिटिव डायोड रहेगी यहाँ पे वीजेड प्लस वीडीटू यहाँ पे जो वीजेड है वो रहेगा जेनर वोल्टेज और वीडीटू रहेगा वोल्टेज ड्रॉप एक् क्या हुआ जीरो वोल्ट से जब V in इंक्रीज होगा पॉजिटिव डायरेक्शन में आउट्पुट हमें नीगेटिव डायरेक्शन में इंक्रीज होता हुआ बिलेगा और उसकी मैक्जिमाम वैल्यू रहेगी वो रहेगी वीजेड प्लस वीडीटू रहेगी देयरपोर जो आउट्पुट वोल्टेज है वो स्विंग करेगा उसकी जो लिमिट रहेगी वो स्विंग की लिमिट रहेगी वीजेड प्लस वीडीटू तो वीजेड प्लस वीडीवन और यहाँ पे जो वीडीटू और वीडीवन जो वोल्टेज ड्रॉप रहेगा वो र वह 0.7V रहेगा यहां पर जो इन्पूट तर्मिनल है यह OPM के जो इन्पूट तर्मिनल है वह है V1 और V2 वह बर्चेल ग्राउंड से कनेक्टेडे बर्चेल ग्राउंड से कनेक्टेडे मतला V1 और V2 इसकी वैल्यू रहेगी यहां पर 0V और V इन्पूट जो है वह यहां पर इन्वर्टिंग टर्मिनल को कनेक्टेड है एक्रोस इस रेगिस्टर आर और आउट्पूट वोल्टेग जो है वह D1 और D2 जेनल डायोड D1 और जेनल डायोड D2 इसके फिड़बेक पाच से वह कनेक्टेड है यहां पर इक रोम यूस किय और रोम जो रेजिस्टर यहां पर यूस किया गया है वह यहां पर मिनिमाइज करता है और जो भी आपसेट प्रोग्लम आता है उसको वह मिनिमाइज करता है इप नेट टो लिमेट थे स्पींग ऑप आउट्पूट वोल्टेज तो द पॉजिटिव डिरेक्शन अगर हमें आउट्पूट वोल्टेज से पॉजिटिव डिरेक्शन में और निगेटिव डिरेक्शन में स्विंग करना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा तो कॉंबिनेशन ओफ जेनर डायोड और सिंपल रेक्टिफायर डायोड कर यूज करना पड़ेगा यहां पर जो दो जे पॉजिटिव डिरेक्शन में हमें मिल लेगा इसके लिए इन्पूट वोल्टेज जब जीरो वोल्टेज से क्रॉस करेगा और पॉजिटिव डिरेक्शन में इंक्रीज करेगा यह इन्पूट वोल्टेज जब जीरो पॉइंट से क्रॉस करके वह पॉजिटिव डिरेक्श यह तभी पॉसिबल है जब डायर D2 जो है वह रिवर्स बायस मेरेगा और ओपयम ऑपरेट्स इन ओपन कॉन्फिग्रेशन ओपयम जब ओपन डूप कॉन्फिग्रेशन में ओपरेट करेगा तभी यह पॉसिबल है जब इन्फुट वॉल्टेज जीरो से क्रोस होके υडिग इनक्रीज इन नीगेटिव डायरьеक्षन नीगे जीरो को क्रोस होके नीगेटिव डायरेक्षन में बढ़ता जाएगा तब आउट्पूट ंपर्थिम्सं पॉजिटीव डायुटेशन में पॉजिटीव डायुटेशन में इंक्रिस होता जाता है और इस कंदिशन मेरे डायोड D2 यो है रिक्तिफाइंड डायोड D2 जो है वो फॉर्वरड बायस होगा और D1 जो है जो जो जेनर डायोड है वो एवलेंची कंडिंशन में आ जाएगा इसके लिए जब आउटपुट मैक्सिमम होगा मैक्सिमम आउटपुट जो कॉसिटी लिवल तक कोचेगा वो होगा वीजेड प्लस वीडीटू यहां पर जो जेनर मने प्लस वीडीटि Two जो है वो गोल्टच ड्रपaker अक्रोस डायोड ब्लस वीडी टी जो है वो गोल्टच ड्रॉप है अक्रोस डायोड ब्लस दायोड डिटू तो जब टायोड ब्लस रहेगा तब हमें B1 avalanche condition में मिलेगा और open close loop में मिलेगा और यहां पर input negative cycle में increase होता जाएगा तो output जो है वो positive half cycle में increase होगा पर output की positive half cycle की limit होगी वो maximum limit होगी Vz plus Vd2 मतलब जेनर वोल्टेज जेनर डायोड के प्रोस में जो जेनर वोल्टेज है वो प्लस वोल्टेज ड्रॉप जो एक्रोस में डायोड D2 में मिल रहा है वो इतनी उसकी maximum limit होगी अगर हमने डायोड D1 और D2 की position interchange कर दें तो जो output voltage वो इसकी limit होगी negative direction में जब अगर हम दोलो डायोड की position interchange कर देते हैं तो जो output voltage है उसकी limit negative direction में रहेगी और वो negative direction में उसकी limit रहेगी minus of Vz plus Vd2 minus of Vz plus Vd2 और उसका positive direction में उसका voltage होगा वो होगा positive V saturation मतलब यहाँ पे जो अगर हम दोलो डायोड की position exchange कर दें इंक्सचेंज कर दें तो positive half cycle में इंपूट की positive half cycle में जो output voltage मिलेगा वो negative direction में मिलेगा पर negative direction में maximum उसकी जो limit होगी वो minus of Vz plus Vd2 और जब input voltage negative direction में negative half cycle में increase होता जाएगा तब output voltage में positive half cycle में मिलेगा पर उसकी maximum limit होगी वो होगा positive V saturation इव एक सिंगल जेनर डायोड हम यूज करते हैं इन इस फिगर ये फिगर में देखना कि एक सिंगल जेनर डायोड यूज करते हैं इन प्लेस ओफ D1 और D2 की जगह पे सिर्फ एक जेनर डायोड यूज करते हैं और वो भी एक feedback path को connected रखते हैं तो आउट्पूट वोल्टेज की जो limit होगी वो हो जाएगी plus Vz to minus Vd जब सीप एक जेनर डायोड लेंगे तो आउट्पूट वोल्टेज की limit हमें जेनर वोल्टेज to voltage drop Vd तक हमें मिलेगी exact opposite result obtained अगर इसके exact opposite result चाहिए तो यहां पे जो डायोड उसकी position हम चेंज कर देंगे उसकी polarity अगर हम चेंज कर लेते हैं तो जो आउट्पूट वोल्टेज मिलेगा वो मिलेगा हमें plus Vd to minus Vz उसकी जो आउट्पूट वैल्यू मिलेगी उसका limit रहेगा वो रहेगा plus Vd to minus Vd मतलब उसकी जो value है वो भी interchange हो जाएगी यह जो voltage limiter है इसकी different applications है जैसे in the communication system communication system में हम voltage limiter यूज कते हैं जहां पे भी voltage का limit करना का काम होगा वहां पे हम communication system में voltage limiter यूज करते हैं जैसे की devices, TV हैं, TV में भी voltage limiter करना है है हर चैनल पे FM receiver हैं, वहां पे भी voltage limiter यूज होता है कर भी यूज है यूज